नमस्कार, 74वें गणतंत्र दिवस की शुभ वेला पर जो सीबीआई के राष्ट्रपति पुलिस पदक अनाउंस हुए हैं उसमें एक नाम है श्री सत्यनारायण जाट, जो वर्तमान में जयपुर ब्रांच में सीबीआई के एडिशनल एसपी हैं और इन्हें पहले भारतीय पुलिस पदक मिला था जब वे राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी थे और अभी राष्ट्रपति पुलिस पदक मिला है जो इनकी सेवा का सर्वोच्च पुरस्कार होता है और उन्हें हमारी भारत की माननीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी इन्हें अब सीबीआई के फंक्शन में प्रदान करेगी। सर, एक बड़ी उपलब्धि है, बड़ा सपना होता है लोगों का अपने सेवा में रहते हुए विशिष्ट योग्यताओं के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक पाना, किस तरीके की अनुभूति है और अपने काम के प्रति कितना गौरव है?
अनुभूति तो बिल्कुल बहुत अच्छी महसूस हो रही है मुझे, क्योंकि ए, मैं पहले ये समझता भी नहीं था कि मेडल क्या होते हैं, लेकिन जब इस महकमे में यानी कि पुलिस जैसे सीबीआई जैसे महकमे में मैंने काम करना शुरू किया तो उसके बाद में पता लगा कि इसमें यदि आपको एक पीक पे जाना है या आपको पदक की ओर जाना तो आपकी निष्ठा, इसमें हमें इंटीग्रिटी कहते हैं। सीबीआई के जो मोटो है उसमें इंडस्ट्री, इम्पार्शियलिटी और इंटीग्रिटी। इसमें जो इंटीग्रिटी होती है सत्यनिष्ठा, मतलब आपके दिलो दिमाग में करप्शन से रिलेटेड बू भी नहीं होनी चाहिए, विचार भी नहीं आना चाहिए।
जी।
जैसे कहते हैं ना कि जो सफ़ेद चीज़ होती है वो हवा से भी गंदी हो जाती है, तो सीबीआई का यही है कि करप्शन का ख्याल भी दिमाग में आ गया। आपके बारे में यदि किसी ने कोई बात बिना तथ्य के भी कह दी तो उस पर भी विचार किया जाता है कि ये सच सही तो नहीं हो सकती कहीं। तो इस तरह की चीज़ों से बचते हुए ईमानदारी से, कर्मठ तरीके से, डेडिकेशन के साथ में काम करते गए। और 2015 में जैसे कि आपने बताया मुझे इंडियन पुलिस मेडल मिला था 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस के ऊपर, और उसके बाद छः साल का एक कूलिंग पीरियड होता है, उसमें आपकी सेवाएं देखी जाती है और उन सेवाओं के आधार पर ही फिर आपकी एक स्क्रूटनी होती है।
जी।
छः साल में आपका क्या उसी तरह का कैरियर है, कुछ तब्दीली तो नहीं है, उसको मेंटेन।
तो उसको मेंटेन बनाए रखना भी एक बड़ा अच्छा।
हाँ,
इसके बाद में सर, इस बार जो आपको राष्ट्रपति पुलिस पदक मिला है, पूरे सीबीआई ऑफिसर्स में से कितने लोगों को ये मिला है और इसका क्या क्राइटेरिया रहता है?
जैसा मैंने बताया कि जो हमारे इंडियन पुलिस मेडल मिलते हैं, जो भी पदकधारी होते हैं, जैसे इससे पहले मैं भी था, तो वो सारे आईपीएम यानी इंडियन पुलिस मेडल्स के जो मेडलिस्ट होते हैं उनकी एक लिस्ट होती है, फिर उनकी स्क्रूटनी होती है।
जी। जी।
छः साल का पीरियड होता है इसमें। छः साल के दौरान जितने भी आईपीएम पाने वाले जो ऑफिसर्स होते हैं या जो कर्मचारी होते हैं उनकी स्क्रूटनी की जाती है।
जी।
स्क्रूटनी फिर मतलब राउंड में स्क्रूटनी होती है और स्क्रूटनी के बाद में फिर ये कमेटी होती है मिनिस्ट्री लेवल पर, फिर फाइनली वो होता है कि भाई किसको देना है, तो उनका अपना क्राइटेरिया होता है।
इस बार कितने सेलेक्ट हुए हैं?
उसमें इस बार एक हमारे सीबीआई से छः हम लोगों को मिला है, जिसमें दो हमारे आईजी लेवल के अधिकारी हैं, दो हम एडिशनल एसपी लेवल के अधिकारी हैं और दो हवलदार हैं जिनको मिला।
जी।
पूरी सीबीआई में छः लोगों को प्रेसिडेंट पुलिस मेडल मिला।
तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। सीबीआई में सर आप कितने समय से हैं और किस तरीके के बड़े केसों का आपने हैंडल किया है? एक आदमी की इंटीग्रिटी को मेंटेन रखना और उसकी उस चुनौती को बनाए रखना, अवसर में बदलना और सत्यनिष्ठ बने रहने, ये बड़ी चुनौती होती है। तो किस तरीके का सफ़र रहा है आपके करियर की शुरुआत का?
जैसा कि मैं, मेरी बात है, वैसे मैं 1987 में पैरामिलिट्री फोर्स में मेरी एंट्री सब इंस्पेक्टर से हुई थी। वहाँ पर मैं एक फिजिकल ऑफिसर की हैसियत से काम करता था, जिसमें मैंने मार्शल आर्ट, कमांडो, योगा, मतलब सभी तरह की जो ट्रेनिंग होती है उसका मैं ऑफिसर इंचार्ज रहा। उसके बाद मैं जब 1997 में, यानी कि 96 में ही सीबीआई की एकेडमी बन गई थी गाजियाबाद के अंदर, तो इनको ज़रूरत थी ऐसे ऑफिसर्स की जो कि सीबीआई में जो ऑफिसर्स या कर्मचारी भर्ती होते हैं उनको फिजिकल ट्रेनिंग दे सके। तो इन्होंने डेपुटेशन के लिए सारे पुलिस और फोर्सेस से नाम मांगे थे, उसमें मैंने भी अप्लाई किया था। तो 97 जनवरी में मेरा सिलेक्शन हो गया था एज ए इंस्पेक्टर, और गाज़ियाबाद हमारी सीबीआई की एकेडमी है, वहाँ पर मुझे तैनात किया गया और वहीं से मेरा सफ़र जारी है।
तो उन्नीस सौ सत्तानवे जनवरी से आप उसमें आए, जब पहली एकेडमी सीबीआई की बनी तो कई सारे बैच आपने ट्रेंड किए होंगे, चाहे वो कांस्टेबल के हो, हवलदार के हो, इंस्पेक्टर्स के हो या उच्च लेवल के अधिकारी हों। तो आपके पढ़ाए हुए एक तरह से जो स्टूडेंट्स हैं वो आज की तारीख में लगभग सीबीआई की सभी ब्रांचेज ऑल ओवर इंडिया में होंगे। तो कितना प्राउड फील होता है कि कहीं आपके सीनियर्स भी होंगे, जूनियर्स भी होंगे?
बहुत अच्छा लगता है। मैं यहीं नहीं, जब मैं पहले पैरामिलिट्री फोर्स में था वहाँ भी मैं ऑफिसर इंचार्ज हुआ करता था, तो वहाँ भी जो मेरे पास यानी कि जिनका मैं ऑफिसर इंचार्ज रहा वो आज आईजी रैंक पे हैं। यहाँ भी सीबीआई में भी जो मतलब उस समय ट्रेनिंग कर रहे थे, जब मैं इंचार्ज हुआ करता था इनकी ट्रेनिंग का, वो आज डीआईजी हैं, एसएसपी हैं, एसपी हैं, एडिशनल एसपी हैं, डीवाईएसपी हैं, इंस्पेक्टर्स हैं, हर रैंक में हैं और बहुत हैं। मैं किसी भी ब्रांच में सीबीआई के में जाता हूँ तो मुझे बहुत खुशी होती है, क्योंकि मुझे रास्ते में कोई न कोई मिल जाता है जो गुरुजी कैसे हैं, सर कैसे हैं, और बिल्कुल अच्छा लगता है उनको देख के। और जब सामने ही उनको कुछ, अब जैसे मेरे कुछ स्टूडेंट्स हैं आज जो डीएसपी एडिशनल एसपी के रैंक पे हैं और अच्छी अच्छी बुक्स लिख रहे हैं, बहुत अच्छी बुक्स लिख रहे हैं और सब अप्रिशिएट कर रहे हैं उनकी बुक्स को। तो सीबीआई में टैलेंट की कमी नहीं है, जब आप ईमानदारी से अपने काम को करते जाते हैं तो सफलताएं अपने आप मिलती जाती हैं।
एक सर युवाओं के लिए जो जनरली जो गांव का युवा है वो सोचता है कि सीबीआई है या रो है या अन्य बड़ी जो सर्विसेज है सेंट्रल गवर्नमेंट की, उसमें वो बहुत कम या तो प्रयास करते हैं या उनको लगता है कि हम उसके लिए शायद नहीं बने, तो वो उन्हें क्या मैसेज देना चाहेंगे कि वो भी उस लेवल पर जाएं और उनके अंदर एक बहुत बड़ा पोटेंशियल है?
देखो, आज के टाइम पे देखा जाए तो दोनों ही है, ये तो आपकी सोच पे निर्भर करता है कि आप किस दिशा में जाना चाहते हैं। सोशल मीडिया है, इसका यदि आप सदुपयोग करें तो बहुत कुछ ज्ञान जो हमें पहले किताबों में ढूंढना पड़ता था, एक जगह आप सर्च करोगे तो मिल जाएगा। लेकिन आपकी सोच के ऊपर है कि आप लाइफ में करना क्या चाहते हैं। मुझे लग रहा है कि आज के जो बच्चे हैं इसमें फ़ायदे की जगह नुकसान ज़्यादा इनका हो रहा है। क्या हर एक बच्चा या बच्ची आप देखोगे जिस स्कूल कॉलेज वाले हैं, इसी सोशल मीडिया में इधर उधर की चीज़ों में डूबे रहते हैं, जो मेरे ख्याल से उनके सिलेबस से रिलेटेड नहीं होगी। तो सबसे पहला तो ये है कि इन सब चीज़ों का इस्तेमाल कैसे किया जाए, इसके बारे में कोई उनको गाइड करने वाला हो, और लाइफ में कैसे आगे बढ़ा जाए इसके लिए उनको कोई मोटिवेट करने वाला हो। जहाँ तक गाँव से हैं, मैं भी एक छोटे से गाँव से बिलोंग करता हूँ और मेरी यात्रा भी एक नंगे पैर से शुरू हुई थी। गाँव में पहले जूती चप्पल भी पहन के नहीं जाते थे, उसी यात्रा में मैं भी एक राही रहा हूँ और उससे आज मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। तो यही है कि ये बड़ों का आशीर्वाद आपके साथ है, अपनों का प्यार है और आपकी एक कहीं न कहीं आगे बढ़ने की एक तमन्ना होती है, आपका एक सपना होता है, उस सपने के प्रति आप कमिटमेंट के साथ आगे बढ़ते हैं तो आप निश्चित उस स्थान पर पहुँचते हैं। तो आज के बच्चों के लिए मेरा यही है कि अपना एक ध्येय रख के चलो आगे। जब तक हम ध्येय नहीं रखेंगे कहीं भी नहीं पहुँचेंगे, क्योंकि बिना ध्येय के, बिना मंजिल के, बिना उद्देश्य के हम कहीं नहीं जा सकते। हम स्टेशन पे खड़े हैं, गाड़ियाँ आ रही जा रही, हमें बैठना होगा, तय करना होगा हम किस गाड़ी में कहाँ जाना है। तो उनको अपना ध्येय, अपना उद्देश्य, अपनी मंजिल तय करनी है और उस रास्ते में चलने के लिए उस रास्ते के पहले राही कौन-कौन रहे हैं उनसे आप मिलें, बातचीत करें, वो आपको गाइड करें। तो मेरा तो ये है कि जैसे पुलिस महकमा है, पुलिस महकमे में जितनी मेरी जानकारी रही है, यदि कोई भी मेरे से पूछता है, गाइड लेता है तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा।
तो निश्चित रूप से युवाओं को प्रेरित करने के लिए भी आप तैयार हैं और हम जल्दी इनका एक युवाओं से संवाद का विशेष कार्यक्रम भी रखेंगे और निश्चित रूप से इसमें युवाओं को फ़ायदा मिलेगा। सर, एक जनरल इससे मैं इतर क्वेश्चन कर रहा हूँ कि जो भी सरकारें होती है और उनकी जो विपक्षी पार्टियाँ होती है वो जनरली जो सेंट्रल एजेंसीज है उनके दुरुपयोग का या प्रभाव जमाने का आरोप लगाती है, तो निश्चित रूप से एक सीबीआई ऑफिसर्स के नाते आप क्या कह सकते हैं कि कोई केंद्रीय सरकारों का या उनका कोई पॉलिटिकली इंटरफेयर इसमें ज़्यादा नहीं होता?
बिल्कुल, आम आदमी की सोच तो यही है कि चाहे कोई सा भी महकमा हो, सीबीआई भी एक पुलिस ही है, ठीक है, सेंटर का है, लेकिन सी जैसा मैंने बताया कि सीबीआई की एक गरिमा है। सीबीआई का अपना आप का एक जो गठन इस तरह से हुआ है कि पॉलिटिकली तो आप देखोगे कि जो भी सरकार होती है उसकी विपक्ष पार्टियाँ होती है, यही मानती है कि सरकार इनका दुरुपयोग करती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, कोई दुरुपयोग नहीं होता है। जब वही विपक्ष वाले जब सरकार में होते हैं तो यही जब सरकार वाले विपक्ष में होते हैं तो ये कहते हैं, तो ये सिर्फ इनकी बातें होती है, बाकी सीबीआई का कभी यूज नहीं होता है। सीबीआई अपनी तरीके से काम करती है। सीबीआई अपने आप में ऐसी संस्था है जो बेदाग है, क्योंकि दाग इसमें है ही नहीं। जैसा मैंने बोला कि इंटीग्रिटी इसके अंदर ऐसी चीज़ है जो सत्यनिष्ठा पर, सत्य के ऊपर है। दुनिया है, अभी दुनिया कुछ भी कह सकती है, लेकिन सीबीआई अपने आप में बेदाग है। और सीबीआई ऑफिसर आते हैं जाते हैं, गवर्नमेंटें आती जाती है, लेकिन ये ऐसा महकमा है जो अपनी चमक के साथ बरकरार है।
तो बिल्कुल सर, इतने जो इस विभाग का या आपकी पुलिस सर्विस का एक सर्वोच्च सम्मान आपने पाया है, गाँव से आप निकले हैं और एक तरह से यूँ कहें कि आप एक अच्छे योगा ट्रेनर हैं, आप एक अच्छे ओरेटर हैं, राइटर हैं, मोटिवेटर हैं, सब तरीके। तो आपके बारे में भी जैसे जानना चाहेंगे कि आप टोंक ज़िले के एक छोटे से गाँव से निकले, तो एक बारे में आप अपना सेल्फ जो आइडेंटिफिकेशन है वो आप रखें।
<laughs> अभी मैं पीछे मुड़ के देखता हूँ अपनी जर्नी का, तो एक छोटे से गाँव से मैं निकला हूँ, साधारण से परिवार में, किसान परिवार से। और जब स्कूल में जाते थे तो आज ही मुझे याद है कि राजस्थान में जैसे सब जानते हैं गर्मी बहुत पड़ती है, उस समय शायद जूते या चप्पल पहन कर नहीं जाते थे, हम वैसे ही पैदल ही जाते थे, नंगे पाँव जाते थे। गर्मी में जहाँ जहाँ पेड़ होते थे छाया के, दौड़ के उस पेड़ तक जाके रुकना, पाँव जलते थे। इस तरह से हमने जर्नी शुरू की। लेकिन हाँ, शुरू से ही मतलब ये मानो कि हमारे माँ बाप का, बड़े बुजुर्गों का हमारे ऊपर आशीर्वाद रहा, अच्छे संस्कार से पोषित रहे हैं, तो उन संस्कारों को लेके हम चलते रहे। हम शुरू से प्राइमरी स्टेज से लेके आगे तक हम स्कूल में टीचरों के भी मतलब हम बहुत ख़ास मतलब नज़दीक रहे, उनके प्रिय रहे। कल भी जैसे मेडल का पढ़ के मेरे गुरुजी जी जो दसवीं क्लास में हमारे इंग्लिश के टीचर थे, उनका फ़ोन आया कि बेटे आज तुम्हारा पढ़ के मेरा जो अध्यापन कार्य है मैं मान रहा हूँ कि धन्य हो गया। मैं आज कि मेरे बच्चे तो कामयाब नहीं हुए, लेकिन जितने भी मेरे स्टूडेंट थे मेरे बच्चे ही थे, तो आज तुम्हारा ये पढ़ के मैं धन्य हो गया। मैंने कहा गुरु जी तो आपके दिए हुए संस्कार और आशीर्वाद हैं। बोला नहीं, इस चीज़ को लेके चलोगे जीवन में और आगे बढ़ोगे। तो वो यात्रा है और वो यात्रा बढ़ती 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 एक सपना था मेरे दिलो दिमाग में। जैसे मैं आपको पहले बता रहा था कि आपका जो सपना है तो आप आगे जीवन में कुछ विशेष कर सकते हैं। जब तक आप सपना तय नहीं करेंगे आप जीवन में कहीं नहीं बढ़ सकते। तो मेरा एक सपना था, शुरू में मेरा छोटा सा सपना था कि मुझे एक टू स्टार बनना है, बस इतना छोटा सा सपना था मेरा कि मुझे कहीं ना कहीं मेरे चमकती। इसके पीछे भी बहुत सारी कहानियाँ हैं, लेकिन मेरा इतना ही था कि मुझे एक सब इंस्पेक्टर से कम से कम शुरुआत करनी, और मैंने शुरुआत एटी सेवन में उन्नीस सौ सत्तासी में की, और वो जो यात्रा है जारी है अभी तक।
तो ये जारी रहेगी। ये निवाई तहसील के गांव ब्रजलालपुरा से लेकर एक सब इंस्पेक्टर सीआईएसएफ, उसके बाद ट्रेनर सीबीआई और वर्तमान में एडिशनल एसपी तक, और इस सेवा का सबसे सर्वोच्च पुरस्कार राष्ट्रपति पुलिस पदक पाकर हम सभी गौरवान्वित हैं और आगे भी ये सफलताओं का सत्यनिष्ठा का सिलसिला जारी रहेगा। Thank you sir.